हमारे दोस्त बार हम लोग बाता का पूजन करते हैं और लोग बड़ी शरदा से इस पूजन में विदीबत अपने अपने घरों में मंदिरों में करते हैं वैश्यो देवी जी के भी जो भवन में भी लोग हाजरी देते हैं तो जो अब नवरातरा हमारे 29 से 7 तक महाउतसब जो है शारदिय नवरातरों का उनका बड़ा महातब है बड़ा उत्तम माना गया है हर साल पिछले रगबग 23 साल से नवरातरा फेस्टिवल का अयोजन किया जा रहा है कट्रा में उसी विदिवत इस साल भी नवरातरा महाउतसब का अयोजन किया जाएगा नवरातरा उत्तम में फेस्टिवल में जो की श्राइन बोर्ड और टूरिजम विभाग हमारी जम्मू कश्मीर की जो सहयूप उनका जॉइन एक इंडेवर है उनकी वेंचर है वो इस साल भी उसी शोब बलकि हमारी स्टेट में राज़े में जम्मू में रियासी में उधुंपूर में आके उच्छे समय भी बिताते हैं और यहां की जो एकॉनमी है उसको बहु काफू फायदा मिलता है तो महात्सव जो है वो नाकेवल उसका धर्मिक महत्व है बलकि हमारी राज्ये में जो टूरिजम है जो सेरो सेहात है उसको भी काफी प्रोथसान मिलता है इस साल जैसे मैंने बताया कि 29 से साथ सप्टमबर से 7 अक्तूबर तक ये आयोजन किया जाएगा अलग अलग प्रोग् प्रोथसान जाएगा उसके बाद उसी दिन शुबाय यात्रा निकाली जाएगा और हर दिन ये शुबाय यात्रा जो है 29 से लेके 7 तक इसका योजन किया जाता है बजारों से निकलती है अलग अलग जगाँ पे इसका पड़ाव होता है और फिर ये काफी लोग इसमें उप अबस्तित रहते हैं और इस शुबाय यात्रा के बाद माता की कहानी हासिर और व्यंग का एक समेलन किया जाता है कवी समेलन होता है काफी वर्षों से जो एक अकरशन का केंदर रस्लिंग कंप्यूटिशन जो है वो उसमें अलग लग इस्सों से इनी देश के बल्कि पूरी दुनिया से आके जो रेस्टलर्स हैं पहलवान जो हैं वो अपने पुनर का यहां पर परदर्शन करते हैं वो भी एक अकर्शन के अंदर आता है इसके अरावा का स्पेशली इबल जो हमारे दिव्यांग थे उनका भी पिछले कुछ वर्शों से प्रोग्राम जो हैं उनको यौजन किया जाता है इसके साथ साथ आल इंडिया भेंड कम्पेटिशन अब जैसे जानते हैं कि यह शुरू से ही आलिंडिया भेंड कम्पेटिशन में भहुत सा सारे लोग जो पार्टिस्पेट करते हैं और बहुत सारे कलाकार जो है उन्होंने ख्याती प्राप्त किये देश में दुनिया में और मतलब कला के शेतर में उन्होंने बड़ा आगे आगे कांट्रिबिशन किया आज मैं आपको बताना चाहूंगा कि आइसे लगबग एक मीना पहले एक हम लोग ने मीटिंग की थी सब डेपार्टमेंट के साथ और उसके बाद बाद अलग जो कमेटीज हैं उनको एक रूप दी गई थी वो जो सब कमेटीज और कमेटीज जो हैं वो उनको हैड मुखे तोर पे डेक्टर टूरिजम सीओ साव हमारे इश्राइन और अलग अफिसर जो हैड कर रहे हैं सिविल सुसाइटी के मेंबर्स जो हैं अपने अपने शोबों में और जो क्षेतर हमें जो महारत रखते हैं वो भी हैड कर रहे हैं और इन कमेटीज के महाद्यम से जो अलग लग प्रोग्रेम जो हैं हमारे चाएक अलग शेक्षेतर मे एक अलग तरह का आपको महोल नजर आएगा एक पूरा फेस्टिग महोल जो है वो साथ आर दिन जो है नो दिन के करीब जो आपको मिलता है इस साल भी उसी तरह से और उससे भी भेतर आपको मिलेगा हमारी डिप्टी कमिस्टर रियासी जो है वो नोडल आफिसर है इस पूरे आयोजन की महायोजन की और उन्होंने भी इसमें हर रोज जो है वो इसको खुद रिव्यू कर रही हैं कट्रा में कुछ और चीज़ें भी साफ सफाई सुच्छता दिवारों को पे रंग रोगन और बिल्लिंग्स का भी जो एक नई उनको शकल दी जाती है जिसे कि पूरा म बहुत सारे टूरिस्ट को कट्रा टॉन की तरफ तो अब मीडिया की तरफ से भी जो हमें काफी सरयोग मिला है आल इंडिया रेडियो और मीडिया चैनल्स ने भी इसको पुब्लिसाइज किया है हमारी सरकारी मिशिनरी और हमारा विभाग जो है इन्फोर्मेशन का वो भी और टूरिजम विभाग की शरकत से इसको पुब्लिसाइज कर रहा है मेरी अपील रहेगी सब शुरुताओं से देखने वालों से जो आपके चैनल के चैनल्स के माधियम से पूरी हिंदोस्तान में और पूरी दुनिया में ये मैसेज पहुंच रहा है कि कट्रा में आके इन के रहने के लिए उनके सुख सुविदा के लिए हर वो इंतजाम किया गया है जो हर साल किया जाता है और इस साल भी वहीं इंतजाम जारी रहेंगे डिस्कॉंट भी और बाकी बी जो इंसेंटिव जो है आनवली लों को दिये जा रहे हैं ताकि उनका स्टेज जो है वो कंफ पूरीत करके आप भी माता का शीरवात राप्त करें और यहां की जो मेमान नवाजी है हमारी स्टेट की उसको आप इंजॉय करें मैं बिल्कुल मैं बताउँगा कि श्री माता वैश्ट्र देवी जी की जो यात्रा है वो पूरी तरह से 104 गूप से चल रही है और मैं इस साल भी उमीद करता हूँ, मेरी विंती रहेगी मुल्क में और बहार रहने वाले हमारे जो शिर्दालू हैं, वो आएं दर्शन करें माता के यहां पर हर उस तरह का इंतिजाम स्टेट में है, चाहे वो स्क्यूर्टी के लिहाज से हो, उनके रहने ठहरने का हर इंतिजाम जो है वो बहुत अच्छी तरह से है और मेरी अपील रहेगी उन लोगों से कि वो ज़्यादा से ज़्यादाब में आके माता जी के दर्शन करें देखे बिलकुल यह सिर्फ मुबाइल टेलीफोनी तक या इंटरनेट तक ही महदूद है बाकि ब्राउडबेंड सर्विसीज और खासकर कट्रा में वैसे सर्विसीज जो है उनको ब्राउडबेंड के दरिए नहीं कराए जाएगा यह पस्चन है आपके पास प्राजंदर यहां पेपन से यह जो ट्रेडिशनल रूट है हमारा कोड कंडोली माता से जो ट्रिशनल रूट है जहां से यापता जाती थी पहले क्या आज उसको दुबारा उस प्रैट के उपर शतालों को देया जाएगा कि नेशनल हाइवे से लिए एक जयाए जाएगा देखिए जहां तक आपने ट्रिशनल रूट की बात के ही माता के जाने के लिए पुराने जमाने में एक रूट निता रूट गरता है जिस्में कि बौह सारे बर्षाय जा है को आपकी है वह समय समय से लोगों ने अलग लग रूट को प्तियार किया वें तो बेस केम से चिपबर वायश्ण Dalabhya जाने वाला रास्ता है मैं लिए वही ट्रदिशनल पर देखे जो यात्रा एक इस पूरे नवरातरा फेस्टिवल की जो रूप रेखा वो इस तरह से त्यार की गई है कि माता के दर्शन करें और लोग निहारें लुथ उठाएं हमारी जो वेंजन है हमारा कल्चर है यही हमारी स्टेट का है नहीं बलकि पूरे मुल्क में जो कुछ कल्चरल आइटम्स उनको भी परदर्शन किया जाए और मैंने जैसे बताया कि इस साल भी उन साब कल्चरल आइटम्स का जो कल्चरल अलिमेंट्स हैं उनका परदर्शन किया जाएगा पहले दिन जो जहांकी होती है वो बहुत एक महां ग्रैंट एक ओकेजिन रहता है जिसमें कि विशाल तोर पे एक हमारी स्टेट के और जम्मू संभाग के खासका रिय नाच गाना है उनके जो विंजन है और बाकि जो कलाक्रिकिया उनका परदर्शन किया जाता और इस साल भी उनको किया जाएगा और भूदा भारी स्केल पर किया जाएगा तो जो यातरी इबार खास से नराक्रा में जो लोग आएगे या अडिस्टेशन करब से कोई ऐसा बंदुबस्ट है कि वो माता राशन देभी श्राइन के इलावा इन जगों पे जा सके और उनको इसी तरह की को तोलियत जो है उनको प्रफाइक के बादेखिये ये जगाए कोई नई जगह नहीं है हर साल लगब 20 लग जातरी जो शिवखोडी वगौन शिव के दर्शन करता है और वह यह रवायती रूट है और लोग जाते हैं इस साल भी पब्रिसाइज किया गया है स्पेशल कॉंटर जो है हमारी टूरिज्जम डिपार्टमेंट ने काइम किये हैं हमारी शिरी शिवखोडी श्राइंग बोड़ने भी काइम किये हैं और इन लों को जन्लों को जानकर ही नहीं है उनको यह कर्शित किया जाएगा और उनके रहने के उनकी फसिलिटेशन के हर इन जगों पर भी जो यह पड़ाव हैं अगर आव शुरूख से जाएं नो देवियां हैं बाबा धंसर हैं आपके देरबाबा बंदाबादुर हैं फिर शेव खोड़ी के साथ फिर पूरा सर्केट पूरा होता है लगबत जैसे मैंने बताए 20 लाके यातरी करीब जाते हैं इस साल भी इस यातरा को दुरान यातरी का पड़ाव जादा हो उनकी रेटेंचन जादा हो हमने पब्ली साइस किया है ताकि यातरी जो हैं चाए वो उनकी ठैरने के वश्ता हो गाडियों के इंतजाम हो अगर उनको वहां से जाना है अपनी गाडियों से हैं तो हम उनको व का रोल एक परिफरल रहता है करना है हमारी कोशिश यह है कि वहां का होटलियर हमारी स्टेट का कट्रा का बाकी जगाओं पर गाड़ी चलाने वाला उसको जादा से जादा इससे फाइदा पहुंचे और उन सब चीजों को उनको भी इंटेग्रेट किया गया जैसे मैंने बता पूरी बाकी जितने भी जिले हैं ताकि उन्हों को इसका फाइदा पहुंचे और वह इंपॉर्टन स्टेकोलडर है और वो खुद भी इसमें काफी आ गया के लोगों को मदद कर रहे हैं और उनका स्वयोग हमें मिलेगा और लोगों को उस तरह भी रागिप किया दाएगा सब्सक्राइब कर देखिए लगबग तीन लाग ख्यातरी हर साल इन अरौतरों में दर्शन करते हैं तीन लाग سाथजर के कारीब करीब करीब दोज़स्खट सतरह में था तीन लाग फ्रीज़शर के करीब करीब दोज़सार अठारह में था मैं अमयद रखता हूं कि ल3-4 लाग जातरी जो हैं इस साल भी आएंगे जो हमारे CEO साब हैं खुद इन्होंने contact program रखा है इंटरनेट के माधियम से लोगों के इनके जो अपना network है इनके अपना जो channel है उसके माधियम से टूरिजम भी कुछ दिनों पहले कलकत्ता का लंबा दोरा उस area में लगा के आए हैं ताकि वो road shows किये जाएं इसी तरह से गुज security की बात की we are fully prepared हर वो इंतजाम security के लिहाए से किया गया है इसमें बहुत सारी meeting हो चुकी है वो किया जा रहा है और हम वचनबद हैं यात्रियों को pilgrims को जो भी हमारी घ्यासत में आने वाला और जो लोग हैं उनको सुरक्षा को परधान करने के लिए तो इस बारे में निश जो कोई स्पेसिपिक कॉंटर्स बनाएगे क्योंकि बहुत साले लोग आएंगे वह हमको उनको ट्रेंज की booking और यह इस तरह का कोई कॉंटर्स आप दोकर आप जो कोई काउंटर्स नहीं है और जैसा वहाँ पर पहले भी जो है एसा इनेट नहीं होता था और नहीं क्योंकि कोई भी चीज ऐसे करने जे पहले हमें सेक्यूर्टी की प्रेंस देनी पढ़ तो वैसा नहीं है आई जिंग सर जो रेफर कर रहे थे वो कट्रा का यह कट्रा का जो आपका कहना है जो ट्रेडिशनल था जो पहले चल रहा था वो चल रहा है कट्रा में अगर सियो साब के हैं दफ्टर के प्लिश में चल रही है वंदे भारत एक्सपर्स कि आने की बात रूंजी क्या आपके पास को इंपर मुशन है कि नवरातों से पहले आ जाएगी या पिस तरह का इससे लिए से दका डर्का से आने बादी को सबसे जाधा समय बशने वाजा है लो उस पर जो पूल है, जो पूल होते हैं, इस तरह इस साल जो हो एक बोर्डन के इस भी नाया गया है वहाँ पे, जो की एक रेवलर कॉंचेस्स है, उसके बारे उसके बारे प्रीक करते हैं, जो बिल्कुल जैसे आपने कहा, नवरातरों में भावन एरिया के जाता है, जो एसेंशली स् होतर जो होगे होता है, जो फूल यह स्काइन, हमिमन संगरफूर पानमपूर से, उत्तरप्रदेश गजाफित इन दरहों से फूल अताए आता है, इस में एंपल जो होता है, वो हरा एपल वागे सी कि आता है और नारियर होता है उसमें ग्रेप्स होते हैं जो इतली से आते हैं और मौसंभी होती है जो हमारे यहीं से आती है तो इस प्रकार के ज़्रावट की जाती है और जो गोल्डन गेट आपने कहा वो बेसिकली श्राइन गोर्ड में डोनेशन पॉलिसी अपरू की इस साल एपरल में उस डोनेशन पॉलिसी में डोनर्स को इन्वाइट किया गया था कि अगर आपकी इच्छा है और यू वांट टेक अप प्रोजेक्ट्स विच श्राइन अलसो वांट तो वी वेल्कम यू तो उसी पॉलिसी के तहट डोनर्स सामने आए थे और गोल्डन गेट जो है ये बनाया गया ये जो पहना मार्बल का अगवार था वो लगभग 14 साल पॉराना होया था उसको भी प्रिपेर्स चाहिए थी तो ये भावन की कमेटी ने फैसला लिया कि ये गोल्डन गेट जो है ये बिल्कुल आइडिल होगा गौड़ेस लक्ष्मी के एंट्रेंस पे तो उसी तहट हमने इसकी प्लैनिंग ऐसी की थी कि ये नगरात्रों में दिखना चाहिए इसकी जो है ह साथ दिन का final काम बाकी है और I think 29th को ये fully ready होगा लेकिन अगले दो-तीन दिनों में हम आपको एक उसकी एक picture formally release करके आपको दिखा लेगे क्यूंकि उसका front start ready है और वो आ गया है So we will release that picture for the medium That is already there. It is not each day, it is there for the last 17 years. Whatever is there for the last 17 years will continue to be there.